दोस्तों आज हमारे पास तीन टाइप के lamination machine है और तीनों मशीन में क्या क्या डिफरेंस है, कितने साइज के पेपर को लेमिनेट कर सकते हैं और साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि इसमें क्या क्या लेमिनेशन कर सकते हैं और कितने माइक्रोन का फिल्म लेमिनेशन कर सकते हैं और कौन सा मशीन कितने माइक्रोन को सपोर्ट करती है, उन सभी चीज़ों के बारे में आज की इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों ये है स्काई कंपनी का lamination machine जिसका मॉडल नंबर है लेमिनेटर 330। तो आप देख सकते हैं कि इसकी पैकिंग इस तरह से मिलती है और ये lamination machine काफ़ी भारी होता है क्योंकि ये जो lamination machine है ये पूरा लोहे की बॉडी का होता है। जैसा कि देख सकते हैं कि इसकी बॉडी लोहे की है, इसी की वजह से ये काफ़ी भारी भी है, लगभग 5 kg का आता है। और इसके साथ एक लेमिनेटर गाइड मिल जाएगा लेमिनेशन करने के लिए, इसके साथ घुमाने के लिए एक चाबी मिल जाएगा। अभी देखते हैं कि ये कहाँ लगता है। पहले तो इसका पॉलीथीन हम हटा लेते हैं, ये पूरा तरह से पैक है। यहाँ पे कॉशन में भी दिया हुआ है कि यहाँ पे हाथ वगैरह ना रखें। उसके बाद ये जो एग्जॉस्ट दिया हुआ है कि अगर ज़्यादा गर्म होता है तो यहाँ से हीट वगैरह निकलने के लिए देता है। यहाँ पे दो लाइट दिया हुआ है, एक पावर के लिए एक रेडी के लिए। और ये वाली जो बटन है फॉरवर्ड और रिवर्स करने के लिए दिया है। अगर फॉरवर्ड करना है यानी कि अगर पेपर यहाँ से इंसर्ट करते हैं तो ये फॉरवर्ड हिस्सा हुआ, अगर फिर उसे वापस खींचना है तो इस स्विच को नीचे दबा देंगे तो ये रिवर्स में आ जाएगा, यानी कि जिधर से आप डाले हैं उधर ही से फिर वापस बाहर आने लगेगा। उसके बाद यहाँ पे हॉट और कोल्ड का भी ऑप्शन दिया हुआ है। इस स्विच को ऊपर की तरफ दबा देंगे तो ये गर्म होना स्टार्ट हो जाएगा। जब ये जिस टेम्परेचर पे आप सेट किए रहेंगे उस टेम्परेचर पे अगर गर्म हो जाता है तो ये रेडी वाली लाइट जल जाएगी। अगर रेडी वाली लाइट जल जाती है तो आप लेमिनेशन कर सकते हैं। लेमिनेशन कर लेते हैं तो चाहते हैं कि लाइट से पावर न कट करें और लेमिनेशन वैसे ही रहे तो इसको कोल्ड पे कर देंगे, उससे अधिक गर्म नहीं होगा लेकिन मशीन चलता रहेगा। यहाँ पे एक टेम्परेचर सेट करने के लिए दिया हुआ है जो कि आप अपने अनुसार कितना टेम्परेचर पे इसको गर्म करना चाहते हैं तो वो यहाँ से अपने अनुसार सेट कर सकते हैं। इसकी का यूज यहाँ पे करते हैं इस तरह से, यहाँ पे ये इस तरह से लगाया जाता है, ये इस तरह से फिट हो जाता है। और इसका यूज़ तब आता है जब हम लेमिनेट कर रहे हैं, अचानक से लाइट चली जाती है, पावर कट हो जाता है, तो यहाँ पे जो भी पेपर फंसा रहेगा तो यहाँ से इसे घुमाकर इस पेपर को या जो भी डॉक्यूमेंट इसके अंदर रहेगा उसे हम बाहर निकाल सकते हैं। तो इसके लिए इस चाबी की ज़रूरत पड़ती है। ये फ्रंट साइड है और यहीं से पेपर को इन करें, किसी भी डॉक्यूमेंट को यहाँ पे इन करेंगे और ये आउट होगा यहाँ से। इसमें A4 से लेकर A3 size के पेपर को लेमिनेट कर सकते हैं। दोस्तों इस मशीन में 80 माइक्रोन से लेकर 350 माइक्रोन तक के lamination pouch यूज कर सकते हैं या फिर लेमिनेशन फिल्म यूज कर सकते हैं। ये lamination machine पावर कंज्यूम बहुत ज़्यादा करता है, लगभग 1000 वाट तक का पावर कंज्यूम करता है। और इस lamination machine को आप इन्वर्टर एक सिंगल बैटरी से नहीं चला सकते, क्योंकि पावर इतना ज़्यादा कंज्यूम होता है तुरंत बैटरी या इन्वर्टर बैठ जाएगा। इस मशीन को तभी लीजिए जब आपके पास लाइट की सुविधा हो, लेकिन इस मशीन को लेने का मतलब ये है कि ये बहुत ही ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग है, यानी कि बहुत ज़्यादा दिनों तक चलता है, जल्दी इसमें खराबी नहीं आती है। अगर कोई इशू आता है तो मार्केट में ये रिपेयर भी हो जाता है। यानी कि ये लेमिनेशन हैवी वर्क के लिए बहुत ही ज़्यादा बेटर रहेगा। यदि आपको ज़्यादा लेमिनेशन करना है तो ये मशीन आपके लिए बेस्ट रहेगी। लेकिन आप चाहते हैं कि इन्वर्टर से भी lamination machine यूज कर पाएँ तो उसके लिए जो अगला दो lamination machine के बारे में बताने वाले हैं वो lamination machine आप यूज कर सकते हैं। दोस्तों इस lamination machine की जो प्राइस है लगभग 3000 से लेकर 6000 के बीच में मिल सकता है। अगर मार्केट से लेते हैं तो ये बहुत ही सस्ता मिल जाएगा, ऑनलाइन थोड़ा सा ये कॉस्टली मिलेगा। तो चलिए अब दूसरे lamination machine की तरफ चलते हैं। दोस्तों ये lamination machine Growlam company का है, जिसका मॉडल नंबर है A3 GLP380। Model में A3 इसलिए दिया हुआ है कि इसमें मैक्सिमम साइज यानी कि A3 size के पेपर को भी आप लेमिनेट कर सकते हैं। इसके साथ एक गाइड मेन्यू मिलेगा कि किस तरह से इसको यूज़ करना है। दोस्तों ये lamination machine पूरा प्लास्टिक बॉडी में है और ये lamination machine मैक्सिमम 365 वाट का पावर कंज्यूम करेगा और इसमें मैक्सिमम 250 माइक्रोन तक के लेमिनेशन पेपर या Lamination Pouch यूज कर सकते हैं। यानी कि 80 माइक्रोन से लेकर 250 माइक्रोन तक के लेमिनेशन फिल्म यूज कर सकते हैं। जैसा कि देख सकते हैं कि ये पूरी बॉडी प्लास्टिक का है। यहाँ पे दो आपको लाइट मिल जाएंगी, एक पावर वाली लाइट और जब रेडी हो जाएगा तो एक रेडी वाली लाइट। इसके साइड में एक स्विच मिलेगा जो कि ऑफ करने के लिए और हॉट के लिए, गर्म करने के लिए है और कोल्ड करने के लिए इस स्विच को इस साइड प्रेस कर देंगे तो ये जो जितना हीट रहेगा उतना ही पे रुक जाएगा। यहाँ से पेपर को इन करेंगे और पीछे के साइड से ये आउट होता है। यहाँ पे ABS नाम से बटन दिया हुआ है। इसका काम ये होता है, जैसे कि लोहे वाले में था कि अगर लाइट चली जाती है तो उससे घुमाकर पेपर निकाला जाता है, लेकिन इसमें अगर लाइट चली जाती है तो इसको अगर इस तरह से दबा देते हैं तो जो रोलर है रोलर उठ जाता है और पेपर को आराम से हम खींच लेंगे। तो इस बॉडी पे कहीं पर भी टच करेंगे तो हाथ जलने का कोई चांस नहीं है। तो ये lamination machine 365 वाट का पावर कंज्यूम करता है और मैक्सिमम ये 250 माइक्रोन के पेपर को सपोर्ट करता है और इसमें A3 size के पेपर को लेमिनेट कर सकते हैं। तो इस lamination machine को सिंगल बैटरी इन्वर्टर से आराम से यूज कर सकते हैं। यह lamination machine लगभग 1500 से लेकर 2000 के रेंज में मिल जाएगा। अगर ऑफलाइन मार्केट से लेते हैं तो ये लेमिनेशन बहुत ही सस्ता पड़ जाएगा, लेकिन यही अगर ऑनलाइन लेते हैं तो आपको महंगा पड़ सकता है। तो चलिए नेक्स्ट lamination machine की तरफ चलते हैं। ये lamination machine SToK कंपनी का है जिसका मॉडल नंबर है ST-LA4। दोस्तों ये lamination machine maximum A4 size के पेपर को सपोर्ट करता है और मैक्सिमम 125 माइक्रोन तक को ही सपोर्ट करेगा। वैसे तो 250 माइक्रोन को भी इसमें लेमिनेट कर सकते हैं, लेकिन एक ही डॉक्यूमेंट को लगभग 2 या 3 बार लेमिनेट करेंगे तब वो प्रॉपर ढंग से लेमिनेट होगा।
और ये lamination machine A4 size के पेपर को ही लेमिनेट करेगा, इसमें A3 size नहीं यूज कर पाएंगे। और ये 265 वाट का पावर कंज्यूम करता है। और ये lamination machine प्लास्टिक बॉडी में मिलेगी। और देख सकते हैं कि ये A3 size से छोटा है क्योंकि इसमें सिर्फ A4 size के पेपर को ही लेमिनेट कर पाएंगे। यहाँ पे दो लाइट मिलेगी, एक पावर का एक रेडी का, जैसे कि पिछले lamination machine में दिया था। वैसे ही साइड में एक स्विच भी मिलेगा जो कि ऑफ, कोल्ड और हॉट करने के लिए दिया हुआ है। और पीछे की साइड यहाँ पे पेपर को रिलीज करने के लिए उसमें ABS का नाम दिया हुआ था, यहाँ पे रिलीज दिया हुआ है। दोनों का काम सेम ही होता है, पेपर को रिलीज करना या पेपर को अगर लाइट चली जाती है तो पेपर को यहाँ से निकालने के लिए। दोस्तों ये वाला lamination machine 1200 से लेकर 1500 के रेंज में मिल जाएगा। तो चलिए इसे ऑन करते हैं और लेमिनेट करके दिखाते हैं कि कैसे लेमिनेट करता है। वैसे तो लेमिनेट करने का तरीका सबका एक ही होता है कि जो भी डॉक्यूमेंट जितने माइक्रोन का आप लेते हैं उस माइक्रोन के फिल्म में जो भी डॉक्यूमेंट रखना है वो डॉक्यूमेंट को रखकर डायरेक्ट इसमें लेमिनेट कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना होगा कि जो कटा हुआ फिल्म आता है, जैसे कि अगर आधार कार्ड या कोई ID card को लेमिनेट करना होता है तो ये वाली फिल्म यूज़ करते हैं। ये कटा हुआ होता है और इसमें क्या होता है कि एक साइड से चिपका होता है और दूसरे साइड से यहाँ पे लगाकर डॉक्यूमेंट और लेमिनेट करते हैं। तो ये जो ये फिल्म होती है वो डायरेक्ट लेमिनेट किया जाता है, किसी फाइल वगैरह में रखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर A4 size में करते हैं तो ये भी अगर कटा हुआ है तो इसको भी डायरेक्ट इसमें लेमिनेट कर सकते हैं, इसको भी कोई फाइल वगैरह में रखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन यदि आप कोई रोल यूज़ कर रहे हैं, रोल को पेपर के अकॉर्डिंग काट कर लेमिनेट करना होता है, तो उसको क्या करेंगे कि वो जो lamination पेपर होता है बहुत ही कम माइक्रोन का होता है, लगभग 50 या 60 माइक्रोन का होता है, जिसके वजह से लेमिनेशन रोल में चिपकने का ज़्यादा चांस होता है। इसलिए उसे फाइल में रखकर ही लेमिनेट करें, जिसके वजह से लेमिनेशन की लाइफ भी बची रहेगी और जो डॉक्यूमेंट लगाएंगे वो डॉक्यूमेंट भी बचा रहेगा। इसको ऑन करने के लिए हॉट वाले साइड में स्विच को प्रेस करेंगे इस तरह से। जैसे ही स्विच प्रेस करेंगे तो यहाँ पावर वाली लाइट जल जाएगी। और इसे रेडी होने में लगभग 3 से 5 मिनट लगते हैं। जब ये रेडी हो जाएगा तो रेडी वाली लाइट जलने लगेगी। तो जब रेडी वाली लाइट जल जाएगी तो उसके बाद कोई भी डॉक्यूमेंट लगाकर आप लेमिनेट कर सकते हैं। वैसे ही जितने भी lamination machine होते हैं उन सभी को रेडी होने में लगभग 3 से 5 मिनट का टाइम लग जाता है। तब तक इसे पावर में लगाकर वेट करते हैं। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि रेडी वाली लाइट जल चुकी है, यानी कि ये मशीन लेमिनेशन करने के लिए रेडी हो चुकी है। तो लेमिनेट करने के लिए अगर कोई भी इस तरह से ID card का अगर लेते हैं तो इस तरह से आप इसमें पेपर रखेंगे और इसमें ये ध्यान रखेंगे कि चारों तरफ थोड़ा थोड़ा छूटना चाहिए और इधर से एक साइड से ये खुला रहेगा तो वो साइड आगे नहीं डालेंगे, जिस साइड से ये पैक रहेगा वो साइड पहले हम अंदर डालेंगे। तो इस तरह से इसके अंदर डालेंगे।
तो ये आप देख सकते हैं कि ये पूरे अच्छे तरीके से लेमिनेट हो चुका है, चारों तरफ से ये लेमिनेट अच्छे तरीके से हो गया है। तो इसी तरह से A4 size को भी करेंगे। तो ये देख सकते हैं कि हमारे पास A4 size का 80 माइक्रोन का लेमिनेशन फिल्म है, इसी के अंदर हम लेमिनेट करेंगे। और जो ये वाला लेमिनेशन फिल्म था ये 125 माइक्रोन का है, तो इसमें हमने ID card किया है। तो A4 size को हम 80 माइक्रोन में करेंगे। और इसमें भी ध्यान रखेंगे कि ये जो किनारे किनारे का साइड है हमेशा छोड़ के रखेंगे, तभी ये जो डॉक्यूमेंट है अच्छे तरीके से लेमिनेट हो पाएगा। अगर किसी साइड अगर नहीं छोड़ते हैं तो ये एक साइड से हमेशा खुलने लगेगा, तो इसका हमेशा ध्यान में रखना होगा। दोस्तों ये यहाँ पे देख सकते हैं कि ये भी बहुत ही अच्छे तरीके से लेमिनेट हो चुका है। आप देख सकते हैं कि इसमें कहीं पर भी कोई बबल वगैरह कुछ नहीं है, बहुत ही परफेक्ट तरीके से ये लेमिनेट हो चुका है। तो इसी तरह से इस वाले भी lamination machine में आप लेमिनेट कर सकते हैं, लेकिन इसमें A4 और A3 size का भी पेपर को लेमिनेट कर पाएगा। उसके बाद इसमें सारे पेपर सपोर्ट करता है, इसमें भी A4 और A3 size के पेपर सपोर्ट करता है। लेकिन इसमें बढ़िया चीज़ ये दिया हुआ है कि अपने अनुसार जिस भी डॉक्यूमेंट को लेमिनेट करना है उसको उसके अकॉर्डिंग टेम्परेचर सेट कर कर लेमिनेट कर सकते हैं। तो दोस्तों इनमें से कोई भी lamination machine अपने काम के अनुसार खरीद सकते हैं। वैसे तो इस समय जनरली सभी डॉक्यूमेंट A4 size में ही आ रहे हैं, कुछ कंडीशन में होते हैं कि जो कुछ पेपर होते हैं जो A3 size का आता है तो उसके लिए ये A3 size वाले lamination machine को यूज़ करना पड़ता है। लेकिन इस समय मैक्सिमम जो पेपर होते हैं A4 size में ही होता है, तो इसको भी ले सकते हैं। यदि आप थोड़ा सा रेंज बढ़ा देंगे, प्राइस थोड़ा सा और अधिक करेंगे, तो इसको भी A3 size वाले लेमिनेशन को मशीन को ले सकते हैं। उससे हैवी लेना चाहते हैं तो इस वाले lamination machine को आप परचेज कर सकते हैं। लेकिन यदि आप प्लास्टिक बॉडी में कोई भी lamination machine लेते हैं तो वो आप इन्वर्टर से यूज कर सकते हैं, और वहीं पे लोहे बॉडी वाला कोई भी अगर lamination machine यूज़ करते हैं तो वो आप सिर्फ लाइट से यूज़ कर सकते हैं, वो इन्वर्टर से नहीं यूज़ कर पाएंगे, क्योंकि उसका पावर कंजप्शन बहुत ही ज़्यादा होता है, लगभग 1000 वाट तक का पावर कंज्यूम करता है। और जो भी प्लास्टिक वाली मशीन है वो मैक्सिमम 330 या 350 वाट तक का पावर कंज्यूम करता है। तो दोस्तों lamination machine बहुत सारी कंपनियों में आता है और जो हमारे पास है इन सभी का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहां से जाकर चेकआउट कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।